Hello all, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए pick a card reading लेकर आई हूं, जिसका टॉपिक है कि आपके पार्टनर को आप क्यों नहीं भूल पा रहे हैं, क्या रीजन है आप उन्हें भुला नहीं पा रहे हैं। ये गाइडेड वीडियोस होने वाली है। अपने गाइड्स की प्रेजेंस में मैंने आपके लिए ऑलरेडी कार्ड्स निकाल कर रखे हैं, तो आज की वीडियो में आपको गाइडेंस देने वाली हूं कि आप इस रिश्ते को क्यों नहीं भुला पा रहे हैं, अपने पार्टनर को क्यों नहीं भुला पा रहे हैं। सो, ध्यान से सुनिएगा वीडियो को और गाइडेंस को ग्रैब करने की कोशिश कीजिएगा, रिसीव करने की कोशिश कीजिएगा। बहुत देर मेडिटेशन के बाद मैंने कार्ड्स शफल किए हैं। गाइड्स की प्रेजेंस में, उनकी परमिशन के साथ ये गाइडेंस मैं आपके लिए लेकर आई हूं। सो पाइल सिलेक्शन के लिए आपके पास दो ऑप्शन है। This is pile number one and this is pile number two. Pile की सिलेक्शन आपको अपने नाम के फर्स्ट अल्फाबेट से करनी है। सो पाइल नंबर वन में है A C E G I K M O Q S U W Y and pile number two में है B D F H J L P R N T V X Z. इस वीडियो में गाइडेंस आपको मिलने जा रही है, तो आपके पार्टनर का नाम कौन सी पाइल में आता है इसके बारे में आपको बिल्कुल भी सोचने की जरूरत नहीं है, चाहे सेम ही पाइल क्यों ना हो, ठीक है। एंड वन मोर थिंग, अगर Aap Apne Partner की करंट फीलिंग्स जानना चाहते हैं, उनकी तरफ से लव लेटर रीडिंग्स देखना चाहते हैं, उनके अनकहे जज्बात जानना चाहते हैं, तो मेरा एक नया चैनल है सोल मिस्टिक टैरो। आप उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उस चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आपको सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन उस चैनल के लिए मिलती रहे। उस चैनल में ये खासियत है कि वहां पर मैं आपके किसी एक क्वेश्चन का रैंडमली सेलेक्ट करके अपनी वीडियो में जवाब देती हूँ। आप कमेंट सेक्शन में अपना कोई भी सिंपल सा क्वेश्चन ड्रॉप कर सकते हैं। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हो सकता है नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो। सो, अपना क्वेश्चन वहां वीडियो के कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कीजिए। सो, देखते हैं जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज किया है आपके लिए क्या गाइडेंस निकल कर आई है।
Aap Apne Partner Ko Kyu Bhula Nahi Pa Rahe Hain? तो पहला कार्ड यहाँ पर द मास्टर आर्टिशन का कार्ड है। Okay, the next card is integrity का कार्ड है। The next card is vision का कार्ड है। The next card is patience का कार्ड है। The next card is challenging times का कार्ड है। The next card is share the love का कार्ड है। Next card is rest and reconsider का कार्ड है। The next card over here is triumphant success का कार्ड है। The next card is patience, again patience का कार्ड है। यहाँ पर प्रॉस्पेरिटी बिगिंस का कार्ड है। यहाँ पर द लवर्स का कार्ड है। किंग ऑफ एयर का कार्ड है। द मून का कार्ड है। पेज ऑफ एयर का कार्ड है एंड स्ट्रेंथ का कार्ड है। सो, आज मैं आपको डिटेल में गाइडेंस देने वाली हूँ कि आप अपने पार्टनर को क्यों नहीं भुला पा रहे हैं। जो आपके पार्टनर हैं उनके साथ आपका जो ये रिलेशनशिप है ये सिर्फ इस बर्थ का नहीं है, आपका उनके साथ एक पास्ट लाइफ कनेक्शन है। इसलिए आप जितनी भी कोशिश कर लें आप इस रिलेशनशिप को भुला नहीं पाएंगे। और पास्ट लाइफ से ही आप दोनों कुछ कार्मिक साइकिल्स अपने लेकर आए हैं और उन कार्मिक साइकिल्स की वजह से इस रिश्ते में आप काफी चैलेंजेस एक्सपीरियंस कर रहे होंगे। पास्ट में भी कुछ चैलेंजेस आपने एक्सपीरियंस किए होंगे, लेकिन आप दोनों ही एक दूसरे की स्ट्रेंथ हैं। आपको आज समझ नहीं आ रहा है कि ये रिश्ता कौन से डायरेक्शन में बढ़ रहा है, पता नहीं क्या हो रहा है इस रिलेशनशिप में। लेकिन जब भी आप इस रिलेशनशिप के बारे में सोचते हैं, अपने पार्टनर के बारे में सोचते हैं, तो आपको स्ट्रेंथ मिलती है। मेरी इस वीडियो को आप आंखें बंद करके सुनिए, आप रियलाइज करेंगे जो चीजें मैं आपसे कह रही हूं। आप अपने पार्टनर के बारे में ये बात महसूस करते हैं कि वो बहुत ही नॉलेजेबल हैं, वो एक रिस्पेक्टेड पर्सनालिटी है, लेकिन उनके एक डिसीजन ने आपके जीवन के अंदर हर एक चीज बदल दी है।
लेकिन क्या कर सकते हैं आप, इस रिलेशनशिप को भुला नहीं सकते हैं। आप अगर उनके स्टेप को क्रिटिसाइज करते हैं तो यहां पर भी आप गलती कर रहे हैं। उनके उस स्टेप लेने से आपके इस रिलेशनशिप की जो भी कार्मिक सिचुएशंस हैं वो एक्टिवेट तो हो गई हैं, लेकिन ये स्टेप कहीं ना कहीं आपको बदल रहा है, आपको पहले से बेहतर बना रहा है। इस रिलेशनशिप में अगर आप इल्यूजन के साथ बढ़ेंगे तो बहुत तकलीफ होगी आपको। इल्यूजन्स इस रिलेशनशिप में आपकी रिवील होती जा रही हैं। आपको इस रिलेशनशिप में इंट्यूशन के साथ बढ़ने की जरूरत है। आपकी इंट्यूशन आपसे कभी भी ये चीज नहीं कहेगी कि आपके पार्टनर ने आपको धोखा दिया है। ये आप कहते हैं, लेकिन आपकी इंट्यूशन कभी भी ये बात नहीं कहेगी कि आपके पार्टनर आपको धोखा दे सकते हैं या उन्होंने जो भी कुछ किया आपको हर्ट करने के लिए किया, क्योंकि आपकी सोल का उनकी सोल के साथ कुछ कनेक्शन है। इस टाइम पर Aap Apne Partner का सच नहीं समझ पा रहे हैं और आपके पार्टनर आपको नहीं जान पा रहे हैं। थोड़ी सी एनालिटिकल अप्रोच आपको रखनी होगी। आपके पार्टनर आपके साथ नो कॉन्टैक्ट जोन में होंगे, आप उन्हें नहीं भूल सकते हैं, क्योंकि जब भी आप उन्हें भुलाने की कोशिश करते हैं आपकी एनर्जी जब डिप में जाती है कि नहीं, आपको इस रिलेशनशिप में ही नहीं रहना है, आपको अपने पार्टनर के साथ कोई रिलेशनशिप आगे नहीं बढ़ाना है, तो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर की वाइब्स आप तक पहुंच जाती हैं। तो वो इस फॉर्म में होता होगा, या तो आपको आपके पार्टनर का नाम दिखाई देता है या उनका ड्रीम आ जाता है आपको, और आप दोबारा से उसी सिचुएशन पर आ जाते हैं और खुद से आप बार-बार ये सवाल पूछते हैं कि एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है, क्यों आप उन्हें भुला नहीं पा रहे हैं। तो उसका जवाब यही है कि आपके पार्टनर के साथ आपका पास्ट लाइफ कनेक्शन है और ये जो कनेक्शन है ये बहुत ही ज्यादा गहरा है। इस चीज को आपको समझने की जरूरत है। इस कनेक्शन को आप इसी बर्थ में एक्सपीरियंस नहीं कर रहे हैं, आपने पास्ट लाइफ से ये रिलेशनशिप एक्सपीरियंस किया है। तो अब ये रिलेशनशिप आगे कैसे बढ़ रहा है और कैसे बढ़ाना है उसके बारे में भी मैं आपको यहाँ पर गाइडेंस देने वाली हूँ। देखिए, इस रिलेशनशिप में आपको पेशेंस रखना बहुत जरूरी है और ये आपके एंड पर सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है। आपको बार-बार इसमें फेलियर्स एक्सपीरियंस करने के लिए मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि आप इस रिलेशनशिप में सक्सेस हासिल नहीं कर सकते, लेकिन ये फेलियर्स इस वजह से आपको हासिल होने वाले हैं क्योंकि बहुत सारी कार्मिक सिचुएशंस हैं, तो उन्हें हर टाइम लगेगा, ऐसा टाइम जो उस साइकिल के लिए अप्रोप्रिएट है, तो वो साइकिल फिनिश होगा तब आपके पार्टनर आपके पास आएंगे। लेकिन एक चीज इसमें समझने वाली है, अब ये साइकिल्स तो कितने भी लंबे हो सकते हैं, यही जानना चाह रहे होंगे आप। ये साइकिल तब तक लंबा खिंचता जाता है जब तक इस साइकिल को खत्म करने के लिए एफर्ट्स ना लगाए जाए, तो फिर तो ये साइकिल कहीं 20-20 साल का भी हो सकता है। साइकिल का जो टाइम पीरियड है वो आपके कर्म पे डिपेंड करता है, तभी तो इसको कार्मिक साइकिल बोलते हैं, ठीक है। तो पेशेंस इस रिलेशनशिप में आपको रखना बहुत जरूरी है। इस रिलेशनशिप में आप अपने चैलेंज भरे वक्त से गुजर रहे हैं, इन चैलेंजेस से भाग पाना नामुमकिन है। चैलेंजेस का सामना तो आपको करना ही होगा। चैलेंज का सामना करते जाएंगे, पेशेंस रखते जाएंगे, सक्सेसफुल जरूर होंगे। इस रिलेशनशिप में आपको सक्सेस जरूर हासिल होगी और आप दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हैं। आप दोनों एक दूसरे के साथ अपने जीवन में बहुत ही ज्यादा प्रॉस्पेरिटी की एनर्जीज को एक्सपीरियंस करेंगे, लेकिन उस प्रॉस्पेरिटी का बीज आपको बीजना है, वो बीज आपको बोना है। मैं दोबारा से आपको एक चीज बता रही हूं, ये कार्मिक साइकिल बहुत ज्यादा लंबा हो सकता है आपके लिए, क्योंकि ये कार्मिक साइकिल है, तो कर्मा से ही इसका टाइम पीरियड कम हो सकता है। जब आप सही डायरेक्शन में सही स्टेप्स लेंगे तो आपके इस कार्मिक साइकिल को खत्म होने से कोई नहीं रोक सकता। सी वन वन गाइडेंस भी बहुत अच्छे तरीके से आपको मिल रही है, वन वन का कार्ड है यहाँ पर। लेकिन एक बार आपको इस रिलेशनशिप को लेकर थोड़ा सा रुक कर अपने पार्टनर के रिगार्ड में, खुद के रिगार्ड में, सोल लेवल पर एनर्जी की टर्म्स में एक दूसरे को समझने की आपको पहले तो कोशिश करनी होगी। अगर सिर्फ आप उन्हें ब्लेम करते रहेंगे, ये एक ऐसा ज-, जाल है जो आप ही काट सकते हैं और आप उसे काटने में सक्षम तब होंगे जब थोड़ा सा इस प्रॉब्लम से बाहर निकलकर सोचेंगे।
इम्पेशेंट होकर आज ही आज आपके पार्टनर आपके पास आ जाए, आज के आज आपका रिलेशन एक दूसरे के साथ सही हो जाए, ऐसा नहीं होने वाला है। इस रिलेशनशिप में उतार चढ़ाव बहुत सारे हैं और हर उतार चढ़ाव के साथ आपके अंदर एक ट्रांसफॉर्मेशन आएगी, ठीक है। आप ये बात महसूस कर रहे होंगे कि आपके पार्टनर ने आपके जज्बातों की कदर नहीं की, उन्होंने आपको जीवन जीने का एक नया रास्ता तो दिखाया, लेकिन उस रास्ते को कवर करने के लिए उन्होंने आपको अकेला छोड़ दिया। आप दोनों का प्यार अटूट है। ये जो दरार आई है ना, ये आप दोनों को, ये जो ऊपर का शेल है ये रिलीज होगा, दोनों का रिलीज होगा और उसके बाद आप दोनों एक बहुत ही खूबसूरत बंधन में बन जाएंगे। जिस रिलेशनशिप में इतनी डेप्थ है, उस रिलेशनशिप को आप कैसे भुला सकते हैं? इस रिलेशनशिप को भुला पाना आपके लिए कहीं ना कहीं नामुमकिन सा है। अगर आप अपनी तरफ से कोशिश करके इस रिलेशनशिप से मूव ऑन भी कर लेते हैं और अपने आप को किसी और की जिंदगी में आप देखते हैं या फिर आपकी जिंदगी के अंदर कोई और पर्सन आ जाता है, तब भी आपके पार्टनर की दस्तक आपको बार-बार मिलती रहेगी अपने जीवन में, क्योंकि ये एक पास्ट लाइफ कनेक्शन है और इस कनेक्शन ने आप दोनों की पास्ट लाइफ्स को ट्रिगर किया है। ओके, सो ये एनर्जी आई होप क्लियर हो गई होगी आपको। इसमें पेशेंस रखना क्यों जरूरी है? क्योंकि पेशेंस के साथ आपकी ट्रांसफॉर्मेशन होगी और आप यूनिवर्सल रिदम के साथ अपनी रिदम को मैच कर पाएंगे। इस रिलेशनशिप को बदलने के लिए ये एक की पॉइंट है। सब्र से काम लेना होगा, स्टेप्स प्लान करने होंगे, तब ये रिलेशनशिप ठीक हो सकता है। अपने विजन को आपको ब्रॉड करना होगा, चाहे आज हालात जो भी हैं, आपको एक बिगर पिक्चर की ओर देखना है। आपको ये नहीं देखना है कि आपके पार्टनर क्या कर रहे हैं। आपको आप दोनों के रिलेशनशिप को लेकर कोई भी फैसला नहीं लेना है अपने पार्टनर के एक्शंस को देखते हुए, क्योंकि आपके पार्टनर जो एक्शंस ले रहे हैं वो अपनी एनर्जी के अकॉर्डिंग नहीं ले रहे हैं। यहां पर इंटीग्रिटी का कार्ड है, आपको अपने सोल के ट्रुथ को समझना होगा और अपने हर एक्शन से आप इस प्यार को अपने जीवन में ला सकते हैं। एक्शंस आपके लिए बहुत जरूरी हैं। ओके, इस बात को जितने जल्दी समझ जाएंगे उतना ही अच्छा है आपके लिए। यहां पर द मास्टर आर्टिशन का कार्ड है। इस रिलेशनशिप को जैसा बनाना चाहते हैं वैसा आप बना सकते हैं। इस रिलेशनशिप को और खराब करना चाहते हैं तो नेगेटिव सोचते रहिए, पार्टनर के रिगार्ड में उन्हें क्रिटिसाइज करते रहिए। यहां पर नंबर एट है, सैटर्न का नंबर कहीं ना कहीं लिंक होता है। कर्म आपके रिश्ते में प्रधान रहने वाले हैं। जिस तरह के कर्म होंगे उस तरह का रिजल्ट मिल जाएगा, जो इनपुट हो गया वो आउटपुट निकल आएगा। लेकिन अगर आप ये सोचें कि आपके पार्टनर ने ऐसा क्यों किया, तो इसका जवाब आपको समझना होगा कि जो आप दोनों के बीच के कार्मिक साइकिल्स हैं उन्हें एंड आपको और आपके पार्टनर को इसी बर्थ में करना है। आपके पार्टनर अगर आज अपने जीवन में सफर कर रहे हैं ना, तो वो अपने कार्मिक साइकिल को खत्म कर रहे हैं, न्यूट्रलाइज कर रहे हैं, लेकिन जो आपका कार्मिक अकाउंट है उस साइकिल के साथ एसोसिएटेड, वो तब तक खत्म नहीं होगा जब तक आपका कर्मा इन्वॉल्व नहीं होगा। ठीक है, सो आपको इस रिश्ते को भुलाना ही नहीं है, आपको इस रिश्ते के ऊपर काम करना है। आई होप जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज किया है, आज की रीडिंग से आपको बहुत सारी चीजों को लेकर क्लैरिटी मिली होगी। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके, so do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे WhatsApp के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा WhatsApp नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं, और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज उस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और वहां पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहां के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहे।
मेरा एक और चैनल है सोल मिस्टिक टैरो, उस चैनल पर मैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स, उनकी तरफ से आपके लिए अनकहे जज्बात, येस और नो पेंडुलम रीडिंग्स, ऐसी सभी रीडिंग्स मैं इस चैनल पर पोस्ट करती हूँ सोल मिस्टिक टैरो पर। इस चैनल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और वहां पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहां के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहे। सो, आइए देखते हैं जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज किया है, Aap Apne Partner Ko kyu bhula nahi pa rahe hain, क्या रीजन है। कंप्लीटली गाइडेड वीडियो रहने वाली है, सो, बड़े ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा एंड एक बार इस वीडियो को सुनकर अपने रिश्ते के बारे में सोचने की कोशिश जरूर कीजिएगा, ठीक है। सो, पहला कार्ड यहाँ पर फाइव ऑफ स्क्रोल्स का कार्ड है, यानी कि डाइवर्सिटी का कार्ड है। देन इज लॉयल्टी का कार्ड है। The next card is cooperation का कार्ड है। The next card is unity का कार्ड है। मूव का कार्ड है। Next card is moving on का कार्ड है। Next card is throat chakra का कार्ड है। The next card is spiritual strength का कार्ड है यहाँ पर। The next card is emotional loss का कार्ड है। सोलर प्लेक्सस चक्रा का कार्ड है यहाँ पर। The next card is page of earth का कार्ड है। The next card is two of air का कार्ड है। The next card is ten of fire का कार्ड है। The next card is ace of earth का कार्ड है एंड रिन्यूअल का कार्ड है। सो, जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज किया है, सबसे इंपॉर्टेंटली जो बात मैं आपको आपके पार्टनर के रिगार्ड में बताना चाहती हूं कि आपका मन भी नहीं मानता है कि वो आपके साथ ऐसा कुछ कर सकते हैं। आपका दिल इस बात को मानता नहीं है। आप इस रिलेशनशिप से मूव ऑन करना चाहते हैं, उसका रीजन है कि ये रिलेशनशिप कहीं ना कहीं आपको बहुत ज्यादा बर्डन दे रहा है। आपको ऐसा लगता है कि जितनी का आपको नॉलेज है उसके अकॉर्डिंग आपने पूरा इस रिलेशनशिप पर काम कर लिया है। इस टाइम पर आप इस रिलेशनशिप से अपने पार्टनर के एक्शन से बिल्कुल थक चुके हैं। आप अपने आप को बहुत एग्जॉस्टेड महसूस कर रहे हैं, लेकिन इस रिलेशनशिप में आपके जो एक्शंस हैं वो आपको रिजल्ट इस वजह से नहीं दे पा रहे हैं क्योंकि आपके पार्टनर की एनर्जीज को नेगेटिव एनर्जीज के साथ चेंज किया गया है।
Aap Apne Partner Ko bhul nahi पाएंगे, उसका रीजन ये भी है कि आपका मन ये बात मानने को तैयार नहीं है कि आपके पार्टनर अपने होशो हवास में आपको इतना हर्ट कर सकते हैं। आप भी इस बात को सोचकर परेशान हैं कि वो क्यों इतने ज्यादा इनडिसीजन की एनर्जीज में है, क्यों आपकी मैनिफेस्टेशन काम नहीं आ रही है, क्यों आपके पार्टनर इतना कंफ्यूज्ड एक्ट करते हैं। दिल से आप कहीं ना कहीं आज भी उनसे एक स्टेबल प्रपोजल, एक बहुत ही ज्यादा प्रैक्टिकल प्रपोजल एक्सपेक्ट करते हैं और आप ये चाहते हैं कि वो प्रैक्टिकली इस रिश्ते की शुरुआत करें, वो इस रिश्ते को रिन्यू करें। ये उम्मीद आपके अंदर से खत्म नहीं हुई है। ऐसा नहीं है कि आप इस रिश्ते को भुला चुके हैं, लेकिन आप ऐसा करना चाहते हैं because exhaustion बहुत ज्यादा है, मेंटल स्ट्रेस बहुत ज्यादा हो रहा है। एक बात मानेंगे, मैं आपको एडवाइस देना चाहूंगी, इस रिलेशनशिप में जब आपके पार्टनर आपके साथ थे ना, तब का अपना बिहेवियर और आज जो आप हैं अपना आज का बिहेवियर, दोनों को इवैल्यूएट कीजिए। आपको सेल्फ इवैल्यूएशन की बहुत ज्यादा जरूरत है। उससे आपके जीवन के कई सवालों का जवाब आपको मिल जाएगा। इस रिलेशनशिप को आप रीबर्थ की एनर्जीज के अंदर लेकर जाना चाहते हैं, लेकिन आपको ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर ने आपके साथ इतना ज्यादा डिस्टेंस क्रिएट कर लिया है, वो इतना ज्यादा ट्रांसफॉर्म हो गए हैं कि आपकी कोई बात सुनने को, समझने को आपके पार्टनर तैयार ही नहीं है और ये चीज आपको बहुत ज्यादा हर्ट कर रही है। आप अपने आप को इस थर्ड पार्टी से कहीं ना कहीं कंपेयर कर रहे हैं। आप ये सोच सोच के बहुत ज्यादा परेशान हैं कि आपके पार्टनर आपकी बात तो इतने अच्छे तरीके से माना ही नहीं करते थे कभी, और आज वो इस थर्ड पार्टी के साथ इतना अपनापन क्यों दिखा रहे हैं। ये चीज आपको बहुत ज्यादा परेशान कर रही है कहीं ना कहीं, और इस वजह से भी अपने पार्टनर को इतना ज्यादा बदलते हुए देखकर भी आप उन्हें भूल नहीं पा रहे हैं। आप अगर अपने पार्टनर को ब्लॉक कर देते हैं तो उन्हें अनब्लॉक करके दोबारा चेक करने की कोशिश करते हैं कहीं उन्होंने आपको अनब्लॉक तो नहीं कर दिया है। तो बहुत सारी चीजें हैं जो आपके दिल दिमाग में चल रही हैं। आपके दिल और दिमाग की आपस में कोऑर्डिनेशन नहीं है।
आपका दिल कुछ कहता है, आपका दिमाग कुछ कहता है, आपका दिमाग कहता है कि इस पर्सन से मूव ऑन कर जाना चाहिए क्योंकि परिस्थितियां आपके फेवर में नहीं चल रही हैं, लेकिन आप मूव ऑन इसलिए नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि आपको अपने प्यार पर यकीन है, आपको कहीं ना कहीं अपने पार्टनर पर यकीन है, आपका यकीन गलत नहीं है। यहाँ पर आपके पार्टनर ने एक गलत डिसीजन लिया है और किस तरह से गलत रहे हैं वो अपने डिसीजन में, वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी। लेकिन इस रिलेशनशिप से ना मूव कर पाने का रीजन ये है कि आप अपने पार्टनर से सच्चा प्यार करते हैं और आज के टाइम पर उनकी लाइफ को देखकर बहुत ज्यादा आप आश्चर्यचकित हैं कि किस तरीके की एनर्जीज में वो एंटर कर चुके हैं। सो, यहां पर लॉयल्टी का कार्ड है। आपके पार्टनर ने पास्ट के अंदर आपकी लॉयल्टी को बिट्रे किया, उन्होंने आपको धोखा दिया। आपके पार्टनर खुद इस थर्ड पार्टी के पास गए थे। अब ये क्वेश्चन यहां पर खड़ा होता है कि जब आप उनसे इतना प्यार करते हैं, आपके पार्टनर ने भी आपसे प्यार किया होगा, तो वो आपको बिट्रे करके इस थर्ड पार्टी के पास क्यों गए? इस चीज को समझना भी तो बहुत जरूरी है। इस चीज का रीजन ये है कि आपके पार्टनर जब आपके पास थे वो आपसे इमोशनली कुछ एक्सपेक्ट कर रहे थे, वो इमोशनल कॉपरेशन चाह रहे थे आपसे और उन्हें वो कॉपरेशन आपसे नहीं मिली। अब आप कहेंगे नहीं, आप तो उनसे बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, आपने तो उनके लिए बहुत कुछ किया है, आपके प्यार में कोई कमी नहीं है, लेकिन उसके एक्सप्रेशन में कमी रही है। आप अपने प्यार को उस तरह से एक्सप्रेस नहीं कर पाए हैं इमोशंस की टर्म्स में, जहां पर आपके पार्टनर को आपसे उतना इमोशनल टच नहीं मिल पाया, अपने आप को अकेला महसूस कर रहे थे, तो किसी थर्ड पर्सन ने उनका ये जो इमोशनली खालीपन है उसे दूर किया और इसकी वजह से आज वो पर्सन आपकी जिंदगी में एक थर्ड पार्टी के रूप में है। ठीक है, एंड यहां पर यूनिटी का कार्ड है। आप अपने दिल से ये चाहते हैं कि आपके पार्टनर के साथ आपका यूनियन हो जाए, बट इस बात को अपने जुबान पर लाने से भी कहीं ना कहीं आप डरते हैं। उनके हर एक बदलते बिहेवियर के साथ उनको पाने की इच्छा आपके अंदर तीव्र होती जा रही है। ये एक रिपल इफेक्ट है, जैसे कि पानी के अंदर हम एक पत्थर डालते हैं ना, तो उसके साथ में वेव्स बनती जाती है, वेव्स बनती जाती है, ऐसे ही हो रहा है। आपके पार्टनर का एक एक्शन आपके अगेंस्ट वो एक रिपल इफेक्ट का काम करता है आपके लिए। ठीक है, आप बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं उनके आपको ब्लॉक करने से, उनका आपका नाम किसी फ्रेंड के सामने लेना, ये चीजें आपको बहुत ज्यादा इफेक्ट करती हैं, ठीक है। आप ऊपर से सबसे यही कहते हैं कि आपको इस रिलेशनशिप में आपके पार्टनर अब वापस कभी नहीं चाहिए, उन्होंने आपको बहुत दुख दिया, उन्होंने आपको बहुत सताया, उन्होंने आपके प्यार की कद्र नहीं की, उन्होंने आपको चीट किया। आप सबसे यही बात कहते हैं, लेकिन फिर भी अपने पार्टनर को भुला नहीं पा रहे हैं। उसका रीजन ही ये है कि आप दिल ही दिल में उनसे यूनिटी चाहते हैं, उनसे यूनियन चाहते हैं। एंड यहाँ पर मूव एंड मूविंग ऑन का कार्ड है। आप जैसे ही मूव ऑन करने की कोशिश करते हैं, आपका दिल आपको दोबारा से उसी स्थिति पर ले आता है। आप अपने पार्टनर के साथ प्यार से बंधे हुए हैं, आप उनसे इमेंसली बहुत ज्यादा मोहब्बत करते हैं, इस वजह से आप अपने पार्टनर से मूव ऑन नहीं कर पा रहे हैं। और अगर आप उनसे मूव ऑन करके किसी और पर्सन को अपने जीवन में लाने की कोशिश भी करते हैं तो आप उस नए पर्सन के अंदर अपने पार्टनर की क्वालिटीज को देखना शुरू कर देते हैं, सर्च करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। और उससे आपको सेटिस्फेक्शन नहीं होती क्योंकि आपके पार्टनर जैसी क्वालिटीज आपको किसी दूसरे पर्सन के अंदर नहीं मिलती, तो आप बहुत ज्यादा अनसेटिस्फाइड महसूस करते हैं। आपको ऐसा महसूस होता है कि आपको किसी के साथ किसी रिलेशनशिप में ही नहीं रहना है, आपको इमोशनल विड्रॉल करना है, आपको किसी के साथ भी अपने जीवन में अटैच नहीं होना है और कहीं ना कहीं आपका इमोशनल लॉस हो रहा है। आप एक इमोशनल लॉस की स्थिति में हैं। आज ये इमोशनल लॉस आपको महसूस हो रहा है, बट अगर पास्ट में देखें तो इन्हीं इमोशंस के लिए तो आपके पार्टनर तरस रहे थे। और आज आप, अगर आप अपनी जस्टिफिकेशन भी देने की कोशिश करना चाहते हैं कि आप अपने पार्टनर को हर एक इमोशन से परिपूर्ण करेंगे, तो आपके पार्टनर के हालात ऐसे नहीं हैं कि वो आप तक बढ़ पाए। आप जो महसूस कर रहे हैं ना आज भी, उस चीज को एक्सप्रेस नहीं कर सकते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं आपके थ्रोट चक्रा की ब्लॉकेज है और आपके पार्टनर आपके साथ कम्युनिकेशन नहीं बना पा रहे हैं क्योंकि इनके बहुत सारे, मतलब लोअर चक्रास की भी बात करूं तो वो इफेक्टेड हैं और आपसे कम्युनिकेशन उनका एस्टैब्लिश नहीं हो सकता। इस रिलेशनशिप में आपका आपके पार्टनर को भूल जाना बहुत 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 डिफिकल्ट है। भूलना चाहते हैं उन्हें तो उनकी खोज किसी और पर्सन में करनी बंद कर दीजिए, किसी और पर्सन में उन्हें फाइंड आउट करना बंद कर दीजिए।
जब आप अपनी ये खोज बंद कर देंगे तो कहीं ना कहीं उनसे मूव ऑन कर जाएंगे, लेकिन आपका प्यार कहीं ना कहीं सच्चा है। और ये जो आपका सच्चा प्यार है ये बार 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 आपको उनके बारे में सोचने पर मजबूर करता है। उनका नंबर डिलीट कर देना, दोबारा से ऐड कर देना, मोबाइल में नंबर है, दिमाग में भी है, दिल में भी है, मोबाइल से डिलीट कर दोगे, दिल और दिमाग से डिलीट कर पाना आपके लिए उतना आसान नहीं है। सो, अगर अपने प्यार पर आपको इतना ही फर्म यकीन है तो क्यों नहीं आप अपने पार्टनर की ब्लॉकेजेस को समझने की कोशिश करते हैं? क्यों ये बात समझने की आप कोशिश नहीं करते हैं कि आपके पार्टनर इतने ज्यादा कैसे बदल गए? क्यों आप ये बात जानने की कोशिश नहीं करते हैं कि आज वो आपसे बात करने के लिए भी तैयार क्यों नहीं है? इन सारी बातों को अगर एक बार समझेंगे ना तो जो भी ये एंजाइटी, ये डिप्रेशन होता है आपको, वो होना बंद हो जाएगा। अपने पार्टनर से मूव ऑन करने का मॉर्निंग में आप डिसीजन बनाते हैं, आज हम अपने पार्टनर से मूव ऑन कर जाएंगे, उस पर्सन ने मुझे बहुत दर्द दिया, बहुत धोखा दिया, मुझे इस पर्सन के साथ बिल्कुल भी नहीं रहना है। और रात होती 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 आप रोना शुरू कर देते हैं, आप एंजाइटी की एनर्जीज में आ जाते हैं, आप अपना फ्यूचर सोचने लगते हैं कि अगर आपके पार्टनर इस फ्यूचर में आपके साथ नहीं होंगे तो आपकी जिंदगी में तो कुछ भी अच्छा हो ही नहीं सकता है। फिर ये थॉट्स आपको कहीं ना कहीं परेशान करना शुरू कर देते हैं। एंजाइटी अपने लिए आप खुद क्रिएट कर रहे हैं, डिप्रेशन आप अपने लिए खुद क्रिएट कर रहे हैं। आपके पार्टनर और आपकी स्थिति ऐसी बन गई है कि आपके पार्टनर को रियलाइजेशन हो, ये आप चाहते हैं, इसलिए उनका कहीं ना कहीं बहुत डीप इनसाइड अपने दिल में उनका इंतजार भी आप करते हैं। लेकिन इन एनर्जीज के साथ आपके पार्टनर को कोई रियलाइजेशन नहीं होने वाली है, बहुत मुश्किल है। और इस रिलेशनशिप में आप ये भी जानना चाहेंगे कि आप ही को गाइडेंस क्यों मिलती है, क्योंकि ये रिलेशनशिप आपके अंदर एक स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आएगा। और जिस इंसान के डेस्टिनी के अंदर ये स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन लिखी हुई होती है, वो इंसान चाहकर भी उस स्थिति से दूर नहीं हो सकता है जो स्थिति उसके जीवन में ये ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आती है। और आपके केस में आपके पार्टनर है जो आपकी स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है।
तो आपका आपके पार्टनर को भुला पाना बहुत डिफिकल्ट है। और अगर आप भुला देते हैं, अगर आप मूव ऑन कर जाते हैं, तो जो आपका सोल पर्पस है ना, उससे कहीं ना कहीं आप भटक जाएंगे। आपको फिर बर्थ लेना होगा, फिर आप अपने सोल पर्पस की तरफ को मूव करेंगे। इस जीवन में आपको सोल पर्पस की तरफ बढ़ने के लिए रास्ता यहीं से ही मिलेगा, आपकी इस ट्रांसफॉर्मेशन से मिलेगा। इसलिए भी कहीं ना कहीं यूनिवर्स नहीं चाहते हैं कि आप अपने पार्टनर को भूल जाएं, बल्कि ये रिलेशनशिप आपके पार्टनर का नेचर आपके अंदर बहुत तरीके के बदलाव लेकर आ रहा है और आपको इस नजरिए के परिवर्तन की जरूरत है। आप अपने थॉट प्रोसेस में बहुत स्टबन हैं, ठीक है। आपका थॉट प्रोसेस इतने इजीली चेंज नहीं होता है। आपकी लाइफ के अंदर डाइवर्सिटी लाने के लिए ही कहीं ना कहीं इस रिलेशनशिप के अंदर इतनी सारी प्रॉब्लम्स को आप फेस कर रहे हैं। आपके पार्टनर जब आपके साथ थे वो आपसे बहुत प्यार करते थे, आज भी उन्हें इस प्यार की रियलाइजेशन होती है, लेकिन आपके पार्टनर को आपके लिए भुलाना इसलिए मुश्किल है क्योंकि कहीं ना कहीं आपके स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन इस चीज के साथ जुड़ी हुई है। सेकेंडली, आप उनसे प्यार बहुत ज्यादा करते हैं और आपका प्यार आपको आगे मूव करने नहीं देता है। सो आई होप जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज किया है, आज की रीडिंग से आपको बहुत ज्यादा क्लैरिटी मिली होगी। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके, so do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे WhatsApp के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा WhatsApp नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज उस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और वहां पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहां के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है सोल मिस्टिक टैरो, उस चैनल पर मैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स, उनके अनकहे जज्बात आपके लिए, आपके पार्टनर की तरफ से लव लेटर रीडिंग्स, येस और नो पेंडुलम रीडिंग्स, ऐसी सभी रीडिंग्स मैं सोल मिस्टिक टैरो पर अपलोड करती हूँ। आप प्लीज उस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वहां पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहां के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहे। उस चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं एक प्रश्न का उत्तर भी देती हूँ, तो आप कमेंट सेक्शन में अपना कोई भी सिंपल सा क्वेश्चन ड्रॉप कर सकते हैं और मैं रैंडमली एक क्वेश्चन पिक करके सवाल का जवाब वीडियो के अंदर देती हूँ। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching. See you soon.